चलो बच्चों, चलो हम लोग कट ऑफ डिस्कस करते हैं कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है इस साल 2022 में with the help of 2021 and 2020। साथ ही साथ हम लोग इस वीडियो में ये भी जानेंगे किस स्टेट में कितनी सीट्स हैं। अगर सीट्स आपको पता हो गई तो आप थोड़ा आइडिया लगा सकते हो 2020 में कितनी सीट्स थी, 21 में कितनी सीट्स हैं और 2022 में एक्सपेक्टेड कितनी सीट्स बढ़ रही हैं। अगर ज्यादा सीट्स बढ़ रही हैं तो कट ऑफ तो वैसे भी नीचे जाने के चांसेस होते हैं। तो बहुत सारे प्रेडिक्शंस, बहुत सारे आइडियाज लगाएंगे इसमें और पिछले साल का डेटा देखेंगे। इन सभी का डेटा मैंने बहुत डिटेल्ड एनालिसिस कर रखी है। इंडिया का ऑलमोस्ट कोई स्टेट छोड़ा नहीं है मैंने 2021 में। तो बहुत सारे वीडियोस हैं ऐसे जिसमें मैंने कट ऑफ प्रेडिक्ट किया है। मैं उनका एक पूरा का पूरा Playlist बना दूंगा। उस Playlist का मैं लिंक आपको शेयर कर दूंगा। उसमें मैंने कॉलेज वाइज कट ऑफ कितना गया, हर कॉलेज का कट ऑफ कितना गया इस और ऑल इंडिया रैंकिंग के साथ। ऑल इंडिया रैंकिंग जानना थोड़ा और अच्छा रहता है क्योंकि रैंकिंग मार्क्स बदल जाता है लेकिन रैंकिंग का बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं आता कॉलेज वाइज। हाँ, ये है मॉपअप और हिस्ट्री में कुछ कुछ सरप्राइजेस होते हैं, but that can not be taken into account of you know general discussion. कुछ जो कट ऑफ होता है मॉपअप में और स्ट्रे वैकेंसी राउंड में वो सरप्राइजिंग होता है, लेकिन वो कुछ कुछ सीट्स के लिए अवेलेबिलिटी होती है, तो उसको हम बहुत ज्यादा जनरलाइज नहीं कर सकते। आपको जनरलाइज करना चाहिए फेज वन, फेज टू यानी राउंड वन, राउंड टू के कट ऑफ के बारे में। तो अभी फिलहाल मैं सिर्फ चार स्टेट का डिस्कस कर रहा हूं और मैं बहुत जल्दी ही सारे स्टेट का डिस्कस कर दूंगा। कुछ कुछ मेजर स्टेट जो नॉर्थ इंडिया में है, सेंट्रल इंडिया में है और साउथ के। नॉर्थ ईस्ट का अगर डिमांड आएगा तो वहां का भी बना दूंगा, लेकिन अभी मेजोरिटी, मेजर तौर पे मैं डिस्कस करने वाला हूं UP Bihar Haryana और Madhya Pradesh, इन चार स्टेट का आज मैं डिस्कस करने वाला हूं। रिमेनिंग स्टेट का मैं बहुत जल्दी आपके वीडियो देने वाला हूं और पिछले साल का वीडियो जरूर देख लेना। पिछले साल के वीडियो में आपको बहुत हेल्प मिल जाएगा, उससे आइडिया लग जाएगा, क्योंकि 2020 का एनालिसिस है कॉलेज वाइज। 21 का आप लोग मोरलेस जानते होंगे अपने कॉलेजेस का, अपने स्टेट का, उसके हिसाब से इस साल क्या हो सकता है आप देख सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। इसमें मैं सबसे पहले Madhya Pradesh का स्टार्ट, स्टार्ट करने वाला हूं, फिर मैं इसको लेने वाला हूं हरियाणा, बिहार एंड यूपी, ये सीक्वेंस रहेगा। तो Madhya Pradesh में इस साल बच्चों के लिए बड़ी खुशी है क्योंकि जो मैंने एक वीडियो बनाया था उसके अकॉर्डिंग 600 सीट्स इस साल बढ़ेंगी। ऐसा गवर्नमेंट सीट का ऐसा है एक सर्कुलर कि 600 सीट्स बढ़ेंगी तो बहुत ज्यादा कट ऑफ ड्रॉप हो सकता है।
मैं कट ऑफ का प्रोडिक्शन बिना सीट बढ़े भी बता देता हूं क्या हो सकता है, और सीट बढ़ गई तो क्या हो सकता है ये भी मैं बता देता हूं। Madhya Pradesh में टोटल 25 कॉलेजेस हैं गवर्नमेंट और प्राइवेट को लेके, इस पे मैंने पूरा वीडियो बना रखा है। टोटल MBBS सीट्स हैं यहाँ पे uh, 4055 इंक्लूडिंग 100 सीट्स जो सेंट्रल कैटेगरी की होती हैं एम्स की। गवर्नमेंट की स्टेट में 2055 सीट्स हैं जिसका 85% स्टेट को जाएगा। 100 सीट्स हैं जो एम्स का है और 600 इस साल बढ़ सकती हैं सरकारी कोटे में। प्राइवेट में 1900 सीट्स हैं, ये भी आगे बढ़ सकता है, प्राइवेट का सीट बढ़ सकता है। हो सकता है 600 में कुछ प्राइवेट में बढ़े, कुछ गवर्नमेंट में बढ़े, ये थोड़ा क्लियर नहीं है। मेरे हिसाब से वो सारे गवर्नमेंट के हैं, लेकिन प्राइवेट का भी हो सकता है। ईयर 2020 में जनरल का कट ऑफ 560 गया था, थोड़ा बहुत मॉपअप स्ट्रे में वेरिएशन आ सकता है। ओबीसी का 555, ईडब्ल्यूएस का 555, एससी का 425, एसटी का 301, मैं स्क्रीन पे भी दे रहा हूं इसको। 2021 में 551, 545 ओबीसी का, ईडब्ल्यूएस का 544, एससी का 429 और एसटी का 328। इस साल जो कट ऑफ एक्सपेक्टेड होगा नियरली थोड़ा डाउन ही होगा, अगर सीट्स बिल्कुल नहीं बढ़ी तो तो हो सकता है 550 से ऊपर वाले बच्चे एकदम सेफ मान सकते हैं अपने आप को, 540 से ऊपर वाले ओबीसी वाले बच्चे सेफ मान सकते हैं, 540 से ऊपर वाले ईडब्ल्यूएस के सेफ मान सकते हैं अपने आप को, एससी में 425 वाले सारे स्टूडेंट सेफ मान सकते हैं अपने आप को, और एसटी में 325 या इवन इससे थोड़ा बहुत नीचे वाले बच्चे भी सेफ अपने आप को मान सकते हैं। अगर 600 सीट्स पूरी की पूरी गवर्नमेंट में आ जाती हैं तो आप पूरे अपने कट ऑफ में कम से कम 10 से 15 नंबर और नीचे कर लीजिए हर कैटेगरी में। नीचे वाली कैटेगरी जो एस सी एस टी है उसमें 20 नंबर नीचे कर लीजिए, बट जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस में 10 टू 15 मार्क्स आप नीचे कर लीजिए, इतना नीचे आराम से कट ऑफ आ जाएगा अगर 600 सीट्स ऐड हुई तो। तो ये तो रहा Madhya Pradesh का, सबसे ज्यादा सीट्स यहाँ पे ऐड हो रही है, सेकंड हाईएस्ट है ये, राजस्थान में भी काफी ज्यादा है। उसके बाद आ जाते हैं हरियाणा में। हरियाणा में कंपटीशन लेवल हमेशा से ज्यादा रहता है, मैं आपको बता चुका हूं। कॉलेजेस यहाँ सिर्फ 12 हैं और भी गवर्नमेंट प्राइवेट मिला के। MBBS सीट्स हैं 710 गवर्नमेंट की, प्राइवेट की 950, total 1660। As per the circular there is no seat increment in this state, so the fight will still on. And 2020 में cut off was of general was 600, OBC 570, EWS 597 और एससी वाज 495। 2021 में 609, 574, 605, 504 आप स्क्रीन पे देख सकते हो। और इसमें क्या होता है, एक सेकेंड राउंड का हम लेते हैं कट, और मॉपअप और स्ट्रे में थोड़ा बहुत वेरिएशन होता है, but that is for few seats, तो वो हम कई बार we will not take into the consideration. Second round तक बड़ा क्लियर आपको बताता है, उसके बाद थोड़ी सीटें बच जाती हैं, तो कई कई बार कुछ लोग अप्लाई करते हैं उनको मिल जाता है, कुछ लोग थोड़ा भरने में गलती कर देते हैं उनको नहीं मिल पाता है।
2022 में जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है उसमें बहुत ज़्यादा चेंज नहीं आने वाला। दो पेपर टफ था तो लोअर कट ऑफ नीचे जाने के चांसेस हैं चार पांच नंबर, लेकिन फिर भी इस स्टेट में मैं थोड़ा सा इस स्टेट के लिए अप्रीहेंडेड हूँ, मैं डाउट होता है कि क्या इतना नीचे जाएगा। फिर भी 605 प्लस से ऊपर हरियाणा के जनरल बच्चे अपने आप को सेफ मान सकते हैं, उनका इतने नंबर पे ऑल इंडिया से भी हो जाएगा। और ज़्यादातर हरियाणा के बच्चे ऑल इंडिया में जाते हैं क्योंकि स्टेट में उनका एक बॉन्ड सिस्टम होता है। ओबीसी में 570 तक वाले बच्चे अपने आप को सेफ मान सकते हैं, ये ऑल इंडिया से नीचे जाता है, ऑल इंडिया में से ऊपर जाता है ओबीसी का। जनरल में ऑल इंडिया का स्टेट कट ऑफ से नीचे जाता है। ईडब्ल्यूएस 595 के आसपास अपने आप को सेफ मान सकते हैं, उससे ऊपर, और एससी कैटेगरी 500 से ऊपर अपने आप को सेफ मान सकते हैं। अब आ जाते हैं बिहार स्टेट में। बिहार स्टेट को सीट मिलनी चाहिए 500-600 मुझे लगता है, बट बड़ा प्रॉब्लम है, सबसे ज़्यादा ब्यूरोक्रेट्स बिहार से हैं, इतने लोग मिनिस्ट्री में हैं बिहार से, पता नहीं क्यों ध्यान नहीं दे रहे हैं अपने स्टेट का। आईएएस के हाथ में बहुत कुछ होता है, तो मेरी रिक्वेस्ट होगी सारे आईएएस से बिहार स्टेट की सीट्स आप लोग बढ़वाइए। बिहार में आ, कुल मिला के ट्वेंटी कॉलेजेस हैं गवर्नमेंट और प्राइवेट मिला के, और MBBS सीट्स हैं 2540, जिसमें गवर्नमेंट की 1390 सीट्स हैं और 100 सीट्स एम्स की हैं, वो भी गवर्नमेंट ही होता है लेकिन वो ऑल इंडिया से एडमिशन होता है। प्राइवेट में 950 सीट्स हैं। 2020 में कट ऑफ मैं सीक्वेंस में बता रहा हूं, general, OBC, EWS, EBC, reserve girls category RGC मैंने लिखा है, एससी एसटी। तो 2020 में 610 था जनरल का, और 2021 में भी यही रहा, 2022 में भी यही रहेगा, एक दो नंबर नीचे 608 मैंने लिख दिया है। ओबीसी का 2020 में 604 था, 2021 में 606, और एक्सपेक्टेड इसमें दो तीन नंबर नीचे आप कर सकते हो, पेपर टफ था थोड़ा सा। ईडब्ल्यूएस 598 था 2020 में, 2021 में तो बढ़ गया 605, इस साल भी उतने के आसपास 600 प्लस वाले बच्चे सेफ मान सकते हैं। एक्सट्रीम बैकवर्ड क्लास 587 थोड़ा नीचे हो जाता है, 595 टू नाइन टू ट्वेंटी वन में था, एंड 590 प्लस को मैं सेफ कह सकता हूं 2022 में। रैंकिंग ऑलमोस्ट बहुत ज्यादा एब्रप्ट चेंज ना हुई तो ऑलमोस्ट यही रहेगी। रैंकिंग वाइज भी मैंने लास्ट ईयर आपका डेटा बनाया था, इस साल थोड़ा जल्दी बनाना है और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेना है, तो इसलिए मैं इस तरह से बना रहा हूँ। अदरवाइज मैं ऑल इंडिया रैंकिंग के साथ बनाता हूँ। मैं पिछले साल जितने वीडियो बनाए हैं उसमें ये सब दे रखे हैं, उसका लिंक मैं शेयर करूंगा आपको। एससी कैटेगरी फोर टू ट्वेंटी में था four fifty seven, two twenty one में फोर फिफ्टी, और एक्सपेक्टेड इस साल फोर फोर्टी के आसपास जाएगा, इससे ऊपर। ये वेरिएशन सेकेंड राउंड तक होता है, थोड़ा बहुत आपका जो कट ऑफ मैंने लिखा है एक दो नंबर इधर उधर हो सकता है। एस टी फोर एटी सेवन था, उसके बाद डिप हो गया 2021 में, इस साल भी 430 के आसपास ही हम मान सकते हैं।
तो ये तो रहा बिहार का। अब आ जाते हैं उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में टोटल कॉलेजेस हैं 67। यहाँ पे गवर्नमेंट के हिसाब से 50 सीटें इस साल बढ़ेंगी। MBBS की सीट्स हैं 3878 गवर्नमेंट की और 300 इसमें एम्स हैं की सीट्स हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटी, एम्स, बीएचयू और एएमयू और, अ, सब मिला के, और 50 सीटें बढ़ने के चांसेस हैं। प्राइवेट में 4750 सीट्स हैं, टोटल eight nine, eight thousand nine hundred twenty five seats plus 50 जो बढ़ने वाली हैं। 67 कॉलेज बता चुका हूं। यहाँ पे 2020 में कट ऑफ 607 था लोअर कॉलेज का, 2021 में 595 आ गया। एकाएक एक राउंड में बढ़ भी गया था, अगर आपको पता हो तो मॉपअप राउंड में एकाएक कट ऑफ ऊपर बढ़ गया था। फर्स्ट में डाउन गया, सेकंड में शायद डाउन गया, मॉपअप में बहुत बढ़ गया था। तो यूपी में थोड़ा पंगा हो गया था बीच में, या शायद सेकंड में ही बहुत ऊपर चला गया था, फर्स्ट में नीचे आया, सेकंड में ऊपर चला गया, काफी बच्चों ने अप्लाई कर दिया, ऐसा हुआ था, मैंने, मुझे याद आ रहा है। एक्सपेक्टेड 2022 में 590 प्लस वाले बच्चे अपने आप को सेफ मान सकते हैं। आ, 595 अगर हो तो और अच्छा है, लेकिन 590 तक जा सकता है, मेरा अपना उम्मीद है। ओबीसी में भी इसी के आसपास रहेगा। ओबीसी कैटेगरी भी यूपी में बहुत है और कंपटीशन टाइट है वहां भी। 2020 में 605 था, लास्ट ईयर काफी डिप हो गया 495, 4-5 नंबर नीचे लोअर कट ऑफ जाने के चांसेस मुझे लगते हैं हर स्टेट में, जहां सीटें ठीक ठाक हैं। जहां कम सीटें हैं वहां थोड़ा मुश्किल है, अदरवाइज 5 नंबर 7 नंबर नीचे जाने के चांसेस हैं। एससी 453 था 2020 में, फिर 452 हो गया इस साल, एससी का नीचे जाएगा, ये सर्टेन है, 100% सर्टेन है। 445 प्लस पे आप सेफ मान सकते हो। एसटी 259 था लास्ट ईयर, 241 था इस साल, 235 प्लस जा सकता है। तो it was all about you know expected cut off. Expected cut off may be wrong, ये वैसे ही है जैसे शेयर में हम कहते हैं ना कि एक, अ, सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क, तो यहाँ पे सब्जेक्ट टू परफॉर्मेंस रिस्क है बच्चों का। तो आप लोग अपने कमेंट बताइएगा, अगर कुछ गलती हो तो प्लीज बता देना, मैं उसको सुधार लूंगा। ये कई कई बार हो जाता है मिस्टेक्स, और अब मेरे बहुत सारे वीडियोस इस पे बन रखे हैं, लास्ट ईयर बहुत डिटेल एनालिसिस किया था, उसको आप एक बार देखना, आपको डेफिनेटली उससे हेल्प मिलेगा। So thank you very much, take care of you, of yourself. और अगर जिनके बॉर्डर पे नंबर आ गए हैं वो अभी से तैयारी शुरू कर दें।